Hello everyone, welcome back to abmyacademy। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Indian political system के बारे में। भारत में राजनीति की व्यवस्था कैसे काम करती है, आज हम इस वीडियो में जानेंगे। कृपया वीडियो में अंत तक बने रहें। भारतीय राज्य व्यवस्था भारतीय संविधान से चलती है। भारतीय राज्य व्यवस्था के प्रमुख तीन अंग है, लेजिस्लेटिव अर्थात vidhayika, executive अर्थात karypalika और judiciary अर्थात nyaypalika। भारत में जो भी कानून बनते हैं वो legislature या vidhayika द्वारा बनाए जाते हैं। इन कानूनों को इम्प्लीमेंट करना karypalika की जिम्मेवारी होती है। कानून सही है या नहीं इसकी पुष्टि nyaypalika करती है। vidhayika या legislature को हम sansad भी कहते हैं। इनमें लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति का समावेश है। कोई भी कानून कानून तब तक नहीं बन जाता जब तक उस पर राष्ट्रपति के हस्ताक्षर नहीं हो जाते। जब कोई कानून बनाना होता है तब sansad के कोई भी एक सदन में एक बिल को इंट्रोड्यूस करना पड़ता है और वो बिल पास करने के बाद, मेजोरिटी में पास होने के बाद दूसरे सदन में भेज दिया जाता है। जब दोनों सदनों में बिल पास हो जाता है तब उसे राष्ट्रपति के पास हस्ताक्षर के लिए भेज दिया जाता है। राष्ट्रपति के पास अधिकार होता है कि वे बिल को मंजूरी दे या उसे वापस भेज दे या उसे निरस्त कर दे। अगर राष्ट्रपति उस बिल पे हस्ताक्षर कर लेते हैं तब वह बिल कानून बन जाता है। इस प्रकार vidhayika vidhayika के तीन अंग है, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। राज्यसभा को अपर हाउस तथा लोकसभा को लोअर हाउस कहते हैं। राज्यसभा के सदस्य अप्रत्यक्ष चुनाव से चुनकर आते हैं, वही लोकसभा के सदस्य आम चुनाव द्वारा चुनकर आते हैं। लोकसभा बहुदल चुनाव प्रक्रिया होती है। जो भी दल बहुमत मेजोरिटी में सीटें जीतता है उस दल को सरकार स्थापित करने का निमंत्रण राष्ट्रपति द्वारा दिया जाता है। लोकसभा में कुल पाँच सौ तिरालीस सदस्य होते हैं। संविधान में इनकी अधिकतम संख्या पाँच सौ बावन रखी गई थी और राष्ट्रपति दो सांसदों को भारतीय आंग्ल समुदाय से नामांकित करते थे, लेकिन एक सौ चारवें संविधान संशोधन द्वारा इस प्रावधान को जनवरी 2020 में निरस्त कर दिया गया है। लोकसभा में बहुमत का आंकड़ा दो सौ बहत्तर है। पाँच सौ तिरालीस में से जो भी दल बहुमत का आंकड़ा पार कर लेता है वह दल सरकार बनाने के लिए योग्य हो जाता है। अगर कोई दल बहुमत का आंकड़ा पार नहीं कर पाता तब राष्ट्रपति सबसे बड़े दल को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित करते हैं, परंतु उस दल को किसी अन्य दल के साथ गठबंधन कर बहुमत को हासिल करना होता है या कोई भी दल आपस में गठबंधन कर, कर सरकार स्थापित कर सकते हैं। अगर कोई भी दल सरकार बनाने में सफल नहीं हो पाते तब राष्ट्रपति दोबारा नए चुनाव का ऐलान कर सकते हैं। भारत में मेजोरिटी पार्टी की सरकार चलती है। जो दल सरकार स्थापित करता है उन्हीं के प्रधानमंत्री और अन्य मंत्री होते हैं, परंतु ये जरूरी नहीं कि मंत्री बनने वाला व्यक्ति केवल लोकसभा का ही सदस्य या सांसद हो, वह राज्यसभा का भी सांसद हो सकता है, परंतु राज्यसभा का सांसद होने के बावजूद उनका कार्यकाल पाँच वर्ष का ही होता है।
राज्यसभा में कुल 250 सदस्य होते हैं, जिनमें से 238 सदस्य अप्रत्यक्ष चुनाव से चुनकर आते हैं, वहीं 12 सदस्य राष्ट्रपति द्वारा नामांकित किए जाते हैं। राष्ट्रपति मंत्रिमंडल की सलाह पर भारत के कला, खेल इत्यादि क्षेत्र में किन्हीं बारह व्यक्ति को राज्यसभा का सांसद की नियुक्ति कर सकते हैं। राज्यसभा के पीठासीन सभापति प्रेसिडिंग ऑफिसर उपराष्ट्रपति होते हैं और लोकसभा के प्रेसाइडिंग ऑफिसर लोकसभा के अध्यक्ष होते हैं। राज्यसभा का सदस्य का कार्यकाल छः वर्ष का होता है, परंतु सभापति का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। राज्यसभा को स्थायी सदन या परमानेंट हाउस कहा जाता है क्योंकि राज्यसभा कभी भंग नहीं होता या डिजॉल्व नहीं होता। इसके वन थर्ड सदस्य हर दो साल में रिटायर हो जाते हैं, जबकि लोकसभा पाँच साल या उससे भी कम समय में डिजॉल्व हो सकती है। भारत की karypalika, भारत में दो स्तरीय karypalika है, केंद्रीय karypalika और राज्य स्तरीय karypalika. केंद्रीय karypalika में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, केंद्रीय मंत्रिमंडल और केंद्रीय ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, जैसे कि आईएएस, आईपीएस। वही राज्य स्तरीय karypalika के प्रमुख राज्यपाल होते हैं, परंतु वास्तविक प्रमुख मुख्यमंत्री और उनका मंत्रिमंडल होता है। भारतीय nyaypalika के अंतर्गत भारत के सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स और सब कोर्ट्स का समावेश होता है। संविधान की उनका कार्य होता है संविधान की रक्षा करना, दोषियों को दंडित करना, इनोसेंट लोगों की मदद करना, केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच के तनाव को दूर करना, vidhayika द्वारा बनाए गए कानून का परीक्षण करना। अगर सुप्रीम कोर्ट यह पाता है कि vidhayika द्वारा बनाया गया कानून असंवैधानिक है, तब सुप्रीम कोर्ट उस कानून को निरस्त कर देती है। आज हमने जाना भारत के राजनीति तंत्र के महत्वपूर्ण भागों को। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो। आप कमेंट करके अपनी राय हमें दे सकते हैं। कृपया वीडियो अधिक से अधिक शेयर करें। वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।